कुमार, स्वागत आप सभी का जादूगर math में। class 10th का compartmental का math का जो ये पेपर है, अगर इस पेपर को कंप्लीट कर लेते हैं तो आपका एक भी objective नहीं छूटेगा मेरे डियर साथियों। जो भी compartmental के परीक्षा देने वाले, यानी 10/5/2024 को आप लोगों का जो है ये परीक्षा है math का, और यहाँ पे दो पाली में परीक्षा होगा मेरे डियर साथियों। इस वीडियो से आपको जो 100% objective लड़ेगा, इसलिए इस objective को आपको कंप्लीट कर लेना। ये objective रामबाण साबित होगा। यहाँ पे देख सकते हैं सेकेंडरी compartmental जो है स्पेशल एग्जामिनेशन 2024, और आपको जो है इस वीडियो को शेयर कर देना। जो भी compartmental के छात्र एवं छात्रा हैं, इस वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों में, अपने फ्रेंड सर्किल में। जो भी अगर math में फेल किए हैं, अगर आप लोग math में फेल किए हैं तो इसको पूरा रट लेना। यानी 10 मई से आप लोगों का परीक्षा, 10/5/2024 से आप लोगों का परीक्षा रूटीन भी जारी हो चुका है। तो आप लोग वीडियो को फटाफट कंप्लीट कर लीजिए जल्दी से। चलिए यहाँ पे पहला objective हम लेंगे। ये टोटल objective आपको रट लेना, ये compartmental के लिए आपको जो है रामबाण साबित हो सकता है। देख सकते हैं यहाँ पे खंड अ में वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेगा, यदि बहुपद x square minus x plus one के शून्यक अल्फा बीटा हो तो one by alpha plus one by beta का मान है। तो इनका जो मान होगा मेरे डियर साथी, इसका मान निकालना मेरे डियर साथियों, सबसे पहले इनको सॉल्व कर लेते हैं। तो एक का जो राइट आंसर होगा मेरे डियर साथियों, सॉल्व करके इसका मान आ जाएगा मेरे डियर साथियों, कितना आ जाएगा, तो ये ऑप्शन नंबर जो है मेरे डियर साथियों क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा, एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आप लोग चाहते हैं इसका पीडीएफ सॉल्व पीडीएफ लेने के लिए, तो आपको जो है वीडियो को लास्ट में बताएंगे सॉल्व पीडीएफ जो है आपको कैसे डाउनलोड करना है, ये सब का जो है सॉल्व पीडीएफ आपको मिल जाएगा। अगर आप लोग जो है यानी इंपॉर्टेंट यानी जो vvi सवाल होता है जो पूछा जाएगा आपको, उनके लिए भी बताएंगे वीडियो के लास्ट में। आपको जो है वीडियो को पूरा एकदम कंप्लीट कर लेना। छः बटे पंद्रह का दशमलव प्रसार, छः बटे दशमलव पर यहाँ पे जो है छः बटे पंद्रह का दशमलव प्रसार निकालना है। यानी ऊपर वाले को हम लोग कहते हैं अंश, ऊपर वाले को हम लोग क्या कहते हैं अंश कहते हैं, नीचे वाले को हम लोग हर कहते हैं। तो हर में जो है हमको यहाँ पे दशमलव प्रसार यानी जांच कर लेते हैं। इसको जो है नीचे से ऊपर में क्या करना है आपको जो है भाग विधि से भी निकाल लेना है, या तो आप जो है गुणनखंड विधि से भी इसको निकाल सकते हैं, दो विधि से। तो दो का जो ऑप्शन हो जाएगा मेरे डियर साथियों ये शांत हो जाएगा। ये क्या है शांत ऑप्शन, बिल्कुल जो है ए राइट ऑप्शन हो जाएगा। छः बटा पंद्रह का दशमलव प्रसार जो है शांत हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे जो है दिया गया क्वेश्चन नंबर 3 में, यदि एक वृत्त जिसका केंद्र ओ है के केंद्र बिंदु जो है यहाँ पे P से खींची गई स्पर्श रेखा P और PB एक दूसरे से 80 डिग्री के कोण पर झुकी है, तब कोण PO बराबर। मान के चलिए केंद्र यहाँ पे क्या कहा, केंद्र O एक बिंदु है, मान के चलिए इस टाइप से है, ठीक है, और यहाँ पे O है, ये P मान लेते हैं, ठीक है।
इस तरीके से मतलब जो है यहाँ पे झुका हुआ है, अस्सी डिग्री कोण पे झुका हुआ, तो इसको हम जो है पी बी और पी ए और पी बी निकालना है ना, तो इसका सॉल्व करके हम देख लेते हैं मेरे डियर साथियों। तो ये हो जाएगा पी बी, पी ए और पी बी। तो मेरे डियर साथियों इसका जो है राइट आंसर होगा सत्तर डिग्री हो जाएगा, ऑप्शन बिल्कुल जो है सी राइट ऑप्शन हो जाएगा। कभी कभी ये जो है सब्जेक्टिव में भी पूछ देता है, तो आपको याद रखना है सत्तर डिग्री नहीं होना चाहिए। अगर ये दोनों को बांटते चालीस दूना अस्सी, तो ये हो जाएगा पचास डिग्री इसका आंसर होगा मेरे डियर साथियों। कितना होगा? पचास डिग्री। तीन का जो राइट आंसर होगा ए राइट उत्तर हो जाएगा। इस ऑब्जेक्टिव को पूरा आप लोग कंप्लीट कर ही लेना, दिमाग में एकदम बैठा लेना आपको, ठीक है। सब्जेक्टिव आपको जो है बता दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चार में बीस टिकटों जिन जिन पर जो है संख्याएं जो है एक दो तीन बीस लिखी हैं, तो यदृच्छा एक टिकट निकाला जाता है, टिकट पर पाँच के गुणज की संख्या की होने की प्रायिकता कितनी, होने की प्रायिकता पूछ रहा है, इतना क्या लिखा हुआ उसको नहीं देखना, अंक देखना है और होने की प्रायिकता देखना है। तो चार का जो आंसर होगा आपका ये हो जाएगा एक बटे पाँच हो जाएगा होने का ना, तो पाँच टिकट है तो एक बटे पाँच सीधा आंसर हो जाएगा बी। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया गया है क्वेश्चन नंबर पाँच में, यदि X A X square plus B X plus C बराबर जीरो, ये तो द्विघात समीकरण द्विघात बहुपद का ये सूत्र हो गया, तो मूल समान हो तो निम्नलिखित में कौन सत्य है, मूल समान हो तो इनमें से मान के चलिए इसका सूत्र होता है ना, विवेचकर बराबर विवेचक भी हमको डी बराबर लिखते हैं ना सूत्र, तो इनमें से आपको जो है सत्य जाँच करना है, इनमें से कौन सही जो है सूत्र है। चलिए पाँच का जो आंसर होगा मेरे डियर साथ, इसका सॉल्व करके B S B B square बराबर जो है फोर ए सी हो जाएगा, ऑप्शन बिल्कुल जो है बी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे है चार माइनस रूट थ्री है, चार माइनस रूट थ्री जो है परिमेय संख्या है या भिन्न संख्या है, अपरिमेय संख्या पूर्णांक संख्या है, बताइए। तो छः का जो आंसर होगा आपका ये अपरिमेय संख्या है, क्या अपरिमेय संख्या हो जाएगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया गया है nine sec square A minus nine tan square A बराबर, तो इनके बराबर में होगा मेरे डियर साथ। ये सवाल कई बार पूछा गया है, ये compartmental के जितने भी छात्र एवं छात्रा परीक्षा देंगे ये हंड्रेड परसेंट आप लोगों को पूछा जाएगा। इसका हो जाएगा नौ आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। इसके बाद है cos one degree into two degree into cos three degree dot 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 cos एक सौ अस्सी डिग्री बराबर है, मान के इसका त्रिभुज बना करके भी ज्ञात कर सकते हैं, वैसे डायरेक्ट भी ज्ञात कर सकते हैं। तो आठ का जो आंसर हो जाएगा जीरो आंसर होगा मेरे डियर साथियों, क्या हो जाएगा जीरो। चलिए इसके बाद यहाँ पे है एक तीन जीरो तीन एक तीन का बहुलक होगा, इनका बहुलक पूछ रहा है मेरे डियर साथियों, बहुलक क्या हो जाएगा नौ का जो है बहुलक आपको पूछ रहा है, तो जो सबसे अधिक बार आया, देखिए तीन जो है सबसे अधिक बार आया तो यही हो जाएगा बहुलक, जो सबसे अधिक बार आए उसे हम लोग बहुलक कहते हैं। चलिए इसके बाद यहाँ पे बिंदु इतना इतना दिया गया है, यहाँ पे मिलाने वाली रेखाखंड का मध्य बिंदु पूछ रहा है, मध्य बिंदु का सूत्र आप लोगों को पहले भी पढ़ाए हैं, अगर नहीं पढ़े हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको पीडीएफ जो है सॉल्व पेपर मिल जाएगा।
दस का जो आंसर होगा मेरे डियर साथियों क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तीन कोमा माइनस तीन, ऑप्शन बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएगा। ज्ञात अगर करेंगे मध्य बिंदु का सूत्र आप लोगों को लिखा चुके हैं, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों पूछता है। निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है, इनमें से अपरिमेय छः चार छत्तीस अठी अठी चौंसठ ये तो नहीं है। इसके बाद है एक नौ नमा इक्यासी ये भी नहीं है। इसके बाद ये होना चाहिए, ठीक है, ये होना चाहिए तीन तिरानवे सत्तर उनचास, ऑप्शन बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपके स्क्रीन पे यहाँ पे दिया गया है क्वेश्चन नंबर बारह में देखिए समद्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज में यदि ए सी यदि ए सी बराबर B C A B square बराबर टू ए सी स्क्वायर तब कौन सी, तो कौन सी का मान निकालें। यहाँ पे क्या दिया है हमको कोई देखना नहीं है, सिर्फ त्रिभुज ए बी सी में इतना इतना दिया गया है, सिर्फ सी कौन सी का मान अगर होगा, समद्विबाहु त्रिभुज यहाँ पे पूछा है ना, तो बारह का जो आंसर होगा मेरे डियर साथियों नाइनटीन डिग्री का हो जाएगा। कौन जब भी को, कोई भी मान के चलिए त्रिभुज है, इधर से मानेंगे तो ये भी 19 डिग्री, इधर से मानेंगे तो 19 डिग्री, इधर से मानेंगे तो 19 डिग्री, सिर्फ इसको देखना है। चलिए इस टाइप का सवाल में। इसके बाद यहाँ पे दो पासों को एक साथ फेंका जाता है, दोनों पर छः आने की प्रायिकता है, दोनों पर छः आने की प्रायिकता है, तो तेरह नंबर का जो राइट आंसर होगा मेरे डियर साथियों एक बटे छः हो जाएगा। याद रखना है आने की प्रायिकता जब भी होगा छः आने की प्रायिकता तो एक बटे छः, पाँच आने की प्रायिकता एक बटे पाँच, ठीक है। चलिए इसके बाद यहाँ पे है प्रथम पांच विषय विषय संख्याओं का मध्य है, प्रथम जो है पांच विषम संख्याओं का मध्य मध्य पूछ रहा है ना, पांच सीधा इसको नहीं देखना, प्रथम पांच का बीच जो है मध्य हमको जांच करना है। तो चौदह का जो आंसर होगा मेरे डियर साथियों क्या हो जाएगा, तो पाँच हो ही हो जाएगा, क्या हो जाएगा पाँच ही हो जाएगा। चलिए इसके बाद है दो बेलनों की त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन और उनकी ऊंचाइयों का अनुपात पाँच अनुपात तीन है, तो आयतनों का अनुपात, आयतन पूछना है मतलब समझना क्यों उसमें प्रयोग करना है, मतलब तीन बार उसको गुना करना है। तो पंद्रह नंबर का जो आंसर होगा मेरे डियर साथियों क्या हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा बीस अनुपात सत्ताईस हो जाएगा। क्या हो जाएगा बीस अनुपात सत्ताईस। जैसे यहाँ पे दो का स्क्वायर करेंगे तो चार हो जाएगा, तीन का स्क्वायर करेंगे तो नौ हो जाएगा, नहीं होगा तो यहाँ पे मेरे डियर साथियों इसका कितना हो जाएगा, तो चार चार पंचे बीस इससे इसमें गुना हो जाएगा, तो चार पंचे बीस नौ तिया सत्ताईस, बीस अनुपात सत्ताईस हो जाएगा इसका। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और compartmental के जितने भी स्टूडेंट हैं आप लोग कमेंट करके बताइए किन किन सब्जेक्ट में आपको जो है क्रॉस लगा है, सभी सब्जेक्ट का वीडियो आपको मिल जाएगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे बिंदु माइनस तीन को माइनस तीन किस पाद में होगा, यहाँ पे भी माइनस यहाँ पे भी माइनस, आपको बताए थे ना, पहले भी बताए थे। सोलह नंबर का राइट आंसर आपको बताना है। तो तृतीय, अगर ए में माइनस ए में माइनस तो इस दोनों में माइनस रहेगा तो तृतीय समझ जाना है। ओके चलिए दो खंभे छः मीटर और ग्यारह मीटर ऊंचे हैं, समतल जमीन पर ऊर्ध्वाधर खड़े हैं। यदि उनके पादों के बीच की दूरी जो है बारह मीटर है तो उनके सिरों के बीच की दूरी क्या होगा बताइए। सिरों के बीच की दूरी पूछ रहा है, तो इन दोनों के बीच की दूरी पूछ रहा है मेरे डियर साथियों। ये भी सवाल आप लोगों को पढ़ा चुके हैं, सिर्फ आपको जो दिमाग में रिमार्क करते जाना है। तेरह मीटर हो जाए, क्या हो जाएगा तेरह मीटर। चलिए इसके बाद यहाँ पे है निम्नलिखित में कौन सी अभाज्य संख्या है, इनमें से अभाज्य संख्या आपको वो यहाँ पे पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी अभाज्य संख्या है। चलिए अठारह का आपको जो है राइट आंसर बताना है। इनमें से जो देखिए जैसे कि तीन पचा पंद्रह ये भी कट रहा है, तीन तिया नौ दो तिया छः ये कट रहा है, जो स्वयं अंक से कटे ग्यारह ग्यारह से कटेगा, ठीक, और किसी भी अंक से ये नहीं कट सकता, इसलिए जो है अभाज्य संख्या ग्यारह हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, याद रखना। इसके बाद यहाँ पे है समय कम, इसलिए जो है सॉल्व करने में जो है दो घंटा का वीडियो बन जाएगा, सॉल्व पेपर आपको मिल जाएगा। कॉस यहाँ पे 19 डिग्री माइनस थीटा बराबर, तो इसका जो मान होगा मेरे डियर साथियों क्या हो जाएगा बताइए। कॉस का उल्टा क्या होता है बताइए जल्दी से, तो साइन होता है, यहाँ पे साइन थीटा हो जाएगा बराबर में। चलिए यदि टू पर पावर एक्स प्लस वाई बराबर टू पर पावर एक्स माइनस वाई इतना दिया गया, रूट आठ दिया इसके बराबर में, तो वाई का मान आपको ज्ञात करना है। तो बीस का जो आंसर होगा मेरे डियर साथियों तो जीरो ही होगा इसका मान, ठीक है, कितना होगा जीरो हो जाएगा। इसके बाद आपके स्क्रीन पे यहाँ पे दिया गया है समीकरण निकाय, देखिए समीकरण निकाय आप लोगों को पढ़ाए हैं, हल जो है के का मान आपको ज्ञात करना है इन सब का, ठीक है। तो के का मान अगर हम ज्ञात करेंगे इक्कीस नंबर का जो आंसर होगा तो पाँच दूनी दस, पाँच या पंद्रह, ये तो इसका राइट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा, दस आंसर होगा इसका। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया गया है टोटल ऑब्जेक्टिव को आपको जो है मेरे डियर साथ तो रिमार्क कर लेना, यही ऑब्जेक्टिव आपको जो है लड़ेगा। compartmental के जितने भी स्टूडेंट हैं, यदि इस द्विघात समीकरण इतना इतना दिया गया तो मूल समान हो, ए और सी बराबर निकालना है, मूल समान है तो ए और सी निकालना है, ठीक है। तो इसका जब हम ज्ञात करेंगे मेरे डियर साथियों तो ए ई जो है मतलब जो है बैठा लेना है, ए, मैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर ए माइनस बी का होल स्क्वायर बैठा के भी बना सकते हैं। तो बाईस का जो आंसर होगा मेरे डियर साथियों क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा ए प्लस सी बराबर माइनस का बी ऑप्शन हो जाएगा, बी आंसर इसका। चलिए किसी ब्रह्म बिंदु से एक वस्त एक वृत्त पर खींच खींची जा सकने वाली स्पर्श रेखाओं की संख्या होगी। मान के चलिए आपको पहले भी पढ़ाए थे, किसी भी ब्रह्म बिंदु से एक वृत्त पर खींची जा सकने वाली स्पर्श रेखाएं की संख्या कितनी हो सकती है, तो तेईस का जो आंसर होगा तो दो ही रेखाएं हम खींच सकते हैं। अनंत वाला जो है दूसरा यहाँ पे ब्रह्म बिंदु दिया गया है ना, इसी वजह से। इसके बाद यहाँ पे है द्विघात बहुपद में शून्यकों की अधिकतम संख्या कितनी होती है, बताइए। द्विघात बहुपद में शून्यकों की अधिकतम संख्या कितनी होती है, दो गो होगा, कितना होगा चौबीस का जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, दो गुना होगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे समबाहु त्रिभुज ए बी सी में यदि ए डी लंब बी सी तब जो है ए बी स्क्वायर बट ए डी स्क्वायर बराबर जो होगा इसका राइट आंसर मेरे डियर साथियों। तो समबाहु त्रिभुज है, ए डी लंब बी सी है, तो इसका जो 25 का जो आंसर होगा मेरे डियर साथियों चार बटे तीन ऑप्शन बिल्कुल जो है बी राइट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है बिंदु इतना इतना दिया है, मिलाने वाले रेखाखंड आपको बताए तो वह एक्स का अनुपात बांटता है, वाई बराबर आपको सिर्फ लिख देना, हमको सवाल बनाना है यहाँ पे मिलाने वाले रेखाखंड पे सूत्र बैठा करके, ठीक है। तो इसका वाई अक्ष वाला जो हमको अनुपात लिख देना है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा मेरे डियर साथियों 26 का, तो एक अनुपात दो हो जाएगा, इसका आंसर ही निकलेगा एक अनुपात दो। और y बराबर हम इस तरह से इस तरह से लिख सकते हैं एक अनुपात दो, एक कोमा दो को एक अनुपात दो। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया गया है समांतर श्रेणी में, देखिए समांतर श्रेणी में यहाँ पे दिया गया है माइनस चालीस कोमा माइनस पंद्रह दस कोमा पैंतीस डॉट डॉट दसवां पद। दसवां पद निकालने के लिए आपको पहले भी बताया है, अगर आप लोग वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, जा करके जो समांतर श्रेणी का प्लेलिस्ट बनाया हुआ है आसानी से आप जा करके देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है, आप देख सकते हैं समांतर श्रेणी को। 28 का जो है राइट आंसर हो जाएगा तो एक सौ पचासी हो जाएगा इसका आंसर। इसके बाद है 29 नंबर में वाई अक्ष से 5 इकाई दाईं ओर एक्स अक्ष पर एक बिंदु P स्थित है, तो P के निर्देशांक हैं, इसका निर्देशांक पूछ रहा है ना, वाई अक्ष का और वह P जो है एक्स अक्ष का बताए थे ना आपको। चलिए 29 का जो आंसर होगा मेरे डियर साथियों क्या हो जाएगा, पाँच कोमा जीरो हो जाएगा। वाई अक्ष पाँच इकाई दाईं और एक्स अक्ष पर बिंदु P स्थित है, तो इसका जब भी होगा तो पाँच कोमा जीरो हो जाए। किसी त्रिभुज ए बी सी में कोण ए बराबर 19 डिग्री, बी सी बराबर तेरह सेंटीमीटर, ए बी बारह सेंटीमीटर, तो निम्न में से ए सी का मान है, तो इसका जो मान होगा मेरे डियर साथियों तो ये हो जाएगा तेरह गुना तेरह एक सौ उनहत्तर बराबर चौवालीस से कोण जो है 19 डिग्री है और हमको निकलना है ए सी यानी कर्ण निकलना है, तो आंसर बाबू इसका हो जाएगा तीस का जो बिल्कुल राइट आंसर होगा तो ये हो जाएगा पाँच सेंटीमीटर, नहीं एक सौ एक सौ उनहत्तर एक सौ चौवालीस घटाइए तो पच्चीस होगा, पच्चीस का वर्गमूल पाँच होगा। चलिए इसके बाद यहाँ पे ये टोटल ऑब्जेक्टिव को आपको जो है रट लेना मेरे डियर साथियों, जितना हम बताए हैं। इसका सॉल्यूशन पेपर के लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना है, जादूगर मैथ पे आपको जो है मिल जाएगा। और पीडीएफ लेना चाहते हैं मेरे डियर साथियों तो टेलीग्राम नेम जो है जादूगर मैथ टू सर्च कीजिएगा तो पीडीएफ आपको जो है प्राप्त हो जाएगा। सब्जेक्टिव जो है आपको बताया जाएगा, जितना भी सब्जेक्टिव वीवीआई है सब आपको बता दिया जाएगा। जल्दी से फटाफट आप लोग जुड़ जाइए, क्लास जो है लेट हो चुका है तो देरी नहीं करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू, धन्यवाद।